सर क्या है ये बंदा सबसे पहले तो ये बताइए।
ये लॉयर हैं सोलंकी साहब <clears throat> जिनकी एक बूढ़ी माँ है, एक छोटा बच्चा है, पत्नी है नहीं अ, तो अ, बड़े सीधे साधे ऑर्डिनरी से आदमी रोज़ सुबह कोर्ट जाते हैं, कोर्ट से आते हैं। अ, उनकी उनकी एक, एक सीमित ज़िंदगी है उनकी, अ, दोस्तों से मिलना, बातें करना, खाना खाना और फिर सो जाना, फिर सुबह कोर्ट जाना, इसी तरह से उनकी ज़िंदगी चल रही है। लेकिन अचानक एक दिन एक केस इनके गोद में आके गिरता है और जो कि जबकि इन्होंने ये केस मांगा भी नहीं था, वो कहीं और से इन, किसी ने इनका नाम बोल दिया और वो केस इनके पास आ गया और प्रशासन भी चाहता है कि ये केस लड़े। इस केस में बहुत कठिनाइयाँ हैं, ये बेचारे बहुत सोचते समझते हैं, फिर ये केस लेते हैं और फिर इनकी यात्रा शुरू होती है, जहाँ पर ये पूरी ज़िंदगी इनकी अपनी ज़िंदगी दांव पे लग जाती है, जहाँ पे इनका अपना career as a as a lawyer ये पूरा प्रोफेशन दांव पे लग जाता है। और एक छोटी बच्ची जिसके ऊपर अत्याचार हुआ है, जिसका जिसके ऊपर ये शारीरिक हमला हुआ है, वो लड़की को न्याय दिलाने में ये आदमी पूरी तरीके से लग जाते हैं। तो ये पूरा जो प्रोसेस है शुरू से लेके अंत तक का कोर्ट रूम ड्रामा, ये बंदा है। और सोलंकी साहब वो ऑर्डिनरी आदमी हैं जिसकी ज़िंदगी घर से अपने काम तक और काम से घर तक सीमित है।